सुकमा जिले में पुलिस विभाग को बड़ी सफलता मिली है। बता दें कि पुलिस ने भारी मात्रा में अवैध मादक पदार्थ की तस्करी करने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया। बताया जा रहा है कि कोटा से रायपुर जाने वाली कांकेर रोडवेज बस में आरोपी कंवरपाल करीब 50 किलोग्राम गांजा परिवहन कर रहा था, जिसकी मुखबिर द्वारा सूचना मिलते ही पुलिस ने तत्काल दबिश देकर आरोपी के कब्जे से प्लास्टिक बैग में करीब 50 किलोग्राम गांजा बरामद किया। वहीं बरामद किए गांजे की कीमत करीब पांच लाख बताई जा रही है। इसके तहत ही तोंगपाल पुलिस ने वैधानिक कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार किया है।